Welcome back to my channel और आज मैं लेकर आई हूँ आपके बहुत ही टेस्टी आम पापड़। हमारे यहाँ तो आम पापड़ ही बोलते हैं, अब आपके यहाँ पता नहीं क्या बोलते होंगे। और ये सभी को बहुत पसंद आता है और इसे हम बनाकर पूरी साल क्या दो तीन साल तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। और ये सभी को बहुत अच्छा लगता है, ख़ास तौर से बच्चों को तो बहुत पसंद है। और वैसे तो ये ऑनलाइन भी मिलता है और मार्केट में भी मिलता है, लेकिन अगर हम घर पर इसे बना लें तो इसमें कोई बुराई नहीं है। और ये अपने साफ़ शुद्ध अच्छे से बना के आप इसे स्टोर करके रख लें और पूरी साल आराम से इसे खाइए। तो इसे बनाना बहुत आसान है तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हमने लिया है इस आम। आम आप किसी भी वैरायटी का ले सकते हैं और चाहे देसी हो और चाहे दशहरी या कोई भी जो भी आपके यहाँ मिल रहा हो इस समय वो आप ले सकते हैं। और इसका हमने जो पल्प है वो निकाल लिया है। और निकालने के बाद फिर इसे हम मिक्सी में अच्छे से चला लेंगे ताकि ये जो मोटा और वैसा होता है इसका जो पल्प तो वो एक सा हो जाए और इसे हमने मिक्सी में बारीक पीस लिया है अच्छे से। और इसके बाद एक हमने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में जो इसका हमने रस को हमने पीसा था वो इसमें डाल देंगे। और इसे हम, इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। अगर आप चाहें तो जिस बर्तन में आपने रखा है उसमें ज़रा सा बिल्कुल पानी डालकर और उसे जो जो भी उसमें थोड़ा सा रस रह गया है वो भी घोल कर इसमें डाल सकते हैं। वैसे इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि जितना आप पानी डालोगे उतना ही इसे आपको पकाना पड़ेगा। तो रस हमने डाल दिया है और उसके बाद इसे हम अच्छे से पकाएंगे। और जैसा भी आपका रस है, यानी कि अगर खट्टा है तो थोड़ी सी इसमें ज़्यादा शक्कर डाल दें और नहीं तो इसमें बहुत थोड़ी शक्कर डालनी है, बहुत थोड़ी मतलब जो ये मैंने शक्कर डाली है ये थोड़ी ज़्यादा हो गई थी तो ज़्यादा मीठा हो गया था, लेकिन आप बिल्कुल नाम के लिए डालें शक्कर और अगर आपका आम मीठा है तो आप ना भी डालें तो चलेगा, क्योंकि आम पापड़ जो है वो खट्टा ही अच्छा लगता है। लेकिन ये जो आम थे मेरे ये बहुत खट्टे थे और जो मैंने शक्कर डाली है वो इसीलिए डाली थी ज़्यादा कि थोड़ा इसमें मीठापन आ जाए, क्योंकि आम का जो जूस था वो बहुत ज़्यादा खट्टा था। तो अगर आपके आम मीठे हैं तो आप शक्कर की मात्रा बहुत कम डालें और ना भी डालें तो चलेगा।
और इसे हम थोड़ा गाढ़ा होने तक पकाएँगे। और लेकिन इसको पकाने में एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जब ये गाढ़ा होता जाएगा वैसे वैसे ये उचटता है, क्योंकि थोड़ा सा गाढ़ा होता है ना तो इसमें बबल्स आते हैं, तो उससे जो इसका रस है वो बाहर निकलता है, तो उससे जो आपके हाथ है वो जल भी सकते हैं। तो मैंने ऊपर इसके ऊपर एक जाली रख दी थी ताकि जो इसमें गैस भी निकलती रहे, जो इसकी भाप है और जो इसका रस भी है जो बाहर निकल रहा है उचट के, वो भी उसी में ही रहे। तो मैंने थोड़ा सा खोल दिया ताकि जो इसकी भाप है वो बाहर निकलती रहे और ये अच्छे से पक जाए। तो इसे गाढ़ा होने तक हमें पका लेना है। और ये रस गाढ़ा हो गया है और इसे हमने ठंडा होने के लिए रख दिया था और ये ठंडा भी हो चुका है। तो हमने थाली ली है और थाली में थोड़ा सा हमने घी लगा लिया है। और घी लगाने के बाद जो ये मिश्रण है वो इसमें हम डालेंगे। और इस मिश्रण को हमें बहुत मोटा भी नहीं रखना, फिर ये आपके ऊपर है कि आपको कितना मोटा बनाना है। जो ये आम पापड़ है वो थोड़ा सा ये मो, जितनी मोटी हमारी मतलब रोटी होती है उसे थोड़ा सा मोटा रखें। और मोटा रखने से ये होगा कि वो अच्छे से निकल भी आएगा और आराम से उसे खाने में भी अच्छा लगता है। बहुत पतला तो नहीं अच्छा लगेगा खाने में। वैसे ये आपके ऊपर है कि आप किस तरह से इसे रखना चाहते हैं। और घी थोड़ा सा ज़्यादा लगाइए ताकि जो ये जब इसे निकालें तो ये आराम से चिपके नहीं और आराम से निकल आए। तो इसे हमने थाली में फैला दिया है। अब इसे हम दो से तीन दिन धूप में रखेंगे। धूप में रखने से ये अच्छे से सूख जाएगा। और एक थाली में नहीं बना तो ये दो थाली में मैंने कर दिया है। और इसको दो थाली में फैलाकर हम इसे धूप में रख देंगे दो से तीन दिन के लिए। और तीन दिन बाद देखिए ये हमारे आम पापड़ अच्छे से सूख चुके हैं। अब आप इसे अप, अपने मनचाहे शेप में काट लीजिए और इसे आराम से एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके आप रख सकती हैं। इसका पूरे साल कुछ नहीं बिगड़ता है, आराम से ये बने रहते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं। आप कभी भी खाइए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए। इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching my video. और इसे हमने आसानी से देखिए ये निकाल ली है चक्कू की सहायता से, क्योंकि नीचे हमने घी लगाया था ना, तो इसे ये आराम से निकल आते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती निकलने के बाद। लेकिन ये अच्छे से सूखना चाहिए, अगर ये सूखेंगे नहीं तो चिपक सकते हैं। तो आराम से दो तीन दिन में, जितने भी दिन में ये सूखें, उसने सूखने के बाद इसे आराम से निकालिए। तो ये हमारे आम पापड़ बनकर रेडी हैं।
और देखिए, ये हमने सारे पीस अलग कर लिए हैं और इसे अब हम आराम से डिब्बे में भर के और स्टोर करके रख देंगे। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ।